Hello guys, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम आठ नंबर के Kanha Ji के लिए चोली बनाना सीखेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ऑल नोटिफिकेशंस पर। सबसे पहले हम चेन्स ले लेंगे, सिंपल चेन्स ले लेनी है हमें, ट्वेंटी फोर चेन्स ले लेंगे। ये देखिए मेरी ट्वेंटी फोर चेन्स कंप्लीट हो चुकी हैं। थ्री चेन्स छोड़कर फोर्थ चेन में डबल क्रोशिया बना लेंगे। जो हमारी थ्री चेन्स हैं वो हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। नेक्स्ट चेन में एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। नेक्स्ट चेन में वी स्टिच बना लेंगे। डबल क्रोशिया, एक चेन, डबल क्रोशिया। अब दो चेन्स में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। इससे नेक्स्ट चेन में वी स्टिच बना लेंगे। डबल क्रोशिया, एक चेन, डबल क्रोशिया उसी स्पेस में। अब नेक्स्ट एट चेन्स में, आठ चेन्स में आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए मेरे आठ डबल क्रोशिया बन चुके हैं। अब नेक्स्ट चेन में वी स्टिच बना लेंगे। डबल क्रोशिया, एक चेन, डबल क्रोशिया। मैं हमेशा यही कहती हूँ कि फर्स्ट रो मेरे डिज़ाइन में, पैटर्न में फर्स्ट रो ही होती है समझने लायक, बाकी उसके बाद बनती जाती है चोली। अब दो चेन्स में दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। नेक्स्ट चेन में वी स्टिच, डबल क्रोशिया, एक चेन, डबल क्रोशिया उसी चेन में। अच्छा, आपको ये पहले बनाकर अपने Kanha Ji को पहनाकर देखना है और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा उन्हें कैसे आ रही है। अगर कोई फिट फिट इशू होगा तो वो सॉल्व कर लेंगे हम कमेंट में। तो अब नेक्स्ट थ्री चेन्स बची है हमारे पास, हर चेन में एक डबल क्रोशिया बना लेंगे।
बस फर्स्ट रो के बाद सीधा ज्वाइनिंग तक ही समझने वाली बात है, बाकी कुछ नहीं है। अब तीन चेन्स बना ली हमने, एक डबल क्रोशिया काउंट हो गया, उसमें नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब हर रो में स्टार्टिंग और लास्ट में एक एक डबल क्रोशिया इंक्रीज होगा। जैसे अब पहले तीन थे वी स्टिच से पहले, अब चार हो जाएंगे। अब वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच, अब इसके बाद पिछली रो में हमने दो डबल क्रोशिया बनाए थे, अब चार हो जाएंगे। सिर्फ स्टार्टिंग और लास्ट में एक एक इंक्रीज होगा, बीच में हर जगह दो दो इंक्रीज होंगे। देखिए चार डबल क्रोशिया बन गए हमारे, वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच। पिछली रो में हमने आठ डबल क्रोशिया बनाए थे यहाँ पर, अब हमारे कितने बन जाएंगे, दस। दो दो का इंक्रीज होगा। देखिए दस डबल क्रोशिया बना लिए हैं मैंने। अब वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच, ये जैसे बाजू वाला पार्ट हमने पहले ही किया है, फर्स्ट रो में हमारे दो डबल क्रोशिया थे, चार हो गए, यहाँ पर भी दो के चार हो जाएंगे। फिर वी के ऊपर वी और लास्ट में तीन के चार हो जाएंगे। फर्स्ट और लास्ट में एक एक इंक्रीज, बीच में दो दो इंक्रीज। देखिए सेकंड रो कंप्लीट हो गई है मेरी। तीन चेन्स ले लेंगे, उस स्पेस में नहीं, नेक्स्ट में, बिल्कुल जो नीचे स्पेस है उसमें नहीं बनाना है, नेक्स्ट में बनाना है। तो अब हमारे यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया हो जाएंगे। फर्स्ट में थ्री थे, फिर फोर हुए, फिर फाइव, हर रो में सिक्स सेवन ऐसे इंक्रीज होता जाएगा। वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच, और यहाँ जो बाजू वाला पोर्शन है पहले दो थे, चार छः आठ दस, ऐसे दो दो का इंक्रीज होता जाएगा। वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच बना लेंगे। जो चेस्ट वाला पोर्शन है यहाँ पर पहले आठ थे, दस बारह चौदह सोलह ऐसे करके इंक्रीज हो जाएगा। और वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच बनेगा। बाजू का सेम जैसे पहले हमारा था दो चार छः वैसे ही इंक्रीज होता जाएगा। फिर से वी स्टिच के ऊपर वी स्टिच, और जैसे स्टार्टिंग में तीन चार पाँच एक एक इंक्रीज़ हो रहा है वैसे ही लास्ट में भी तीन चार पाँच छः सात ऐसे करके इंक्रीज़ करना है हमें। और हमें इसकी फाइव रोज़ बना लेनी है। तो मैं ये कंप्लीट करके बताती हूँ। देखिए फाइव रोज़ के बाद सिक्स्थ रो में मैंने आठ डबल क्रोशिया बना लिए हैं। अब जो पहला और दूसरा वी स्टिच था पहला और दूसरा वेस्टेज उसमें हम हुक को इंसर्ट करके डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये हमारी एक बाजू निकल गई। अब यहाँ पर सारे सिंपल हर चेन में डबल क्रोशिया बना लेना है। नेक्स्ट वी स्टिच तक मैं पूरे डबल क्रोशिया बना लूँगी। ये मेरे बन गए हैं डबल क्रोशिया। बिल्कुल इजी चोली है ये, बिल्कुल इजी पैटर्न है। अब जो थर्ड और फोर्थ वी स्टिच था दोनों को हुक में ले लेंगे और सिंपल डबल क्रोशिया बना देंगे। अब हमने स्टार्टिंग में आठ डबल क्रोशिया बनाए थे, लास्ट में भी हमारे आठ डबल क्रोशिया बन जाएंगे। देखिए मेरे कंप्लीट हो गए आठ डबल क्रोशिया। अब जो स्टार्टिंग की थ्री चेन्स ली थी उसकी थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। अब तीन चेन्स ले लेंगे। हर चेन में हमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेना है। मैं सिंपल ये रो ऐसे ही कंप्लीट कर लूँगी, कुछ घटाना बढ़ाना नहीं है। हर चेन में एक डबल क्रोशिया बनाना है और इस तरह से मैं इसकी दो रोज़ और बना लूँगी। ये एक रो, इसके बाद एक और रो, टोटल हमारी एट रोज़ हो जाएंगी। तो ये देखिए चोली हमारी कुछ इस तरह से दिख रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, पैटर्न अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ऑल नोटिफिकेशंस पर। Thank you so much. जय राधे कृष्णा।